एवरीवन, आज हम Database Management System का कोर्स शुरू करेंगे, DBMS का कोर्स शुरू करेंगे। Database management management system, ठीक। हम जो कोर्स का हमारा जो सीक्वेंस रहेगा पढ़ने के लिए, बेसिकली सबसे पहले हम इसको पाँच यूनिट में डिवाइड करेंगे। पहला यूनिट जो हमारा होगा बेसिकली इंटीग्रिटी कंस्ट्रेंट होगा, constraints, integrity constraints and ER model, ठीक। और हमारा जो दूसरा यूनिट होगा, अभी हम डिस्कस करेंगे कि इसमें क्या-क्या पढ़ेंगे। चलो देख लेते हैं इंटीग्रिटी कंस्ट्रेंट में, जैसे हो गया प्राइमरी की, कैंडिडेट की, जितनी भी कीज होती हैं सब हम इसमें डिस्कस करेंगे। फिर से DBMS क्या होता है उसको डिस्कस करेंगे, RDBMS क्या होता है उसको डिस्कस करेंगे, फ्लैट फाइल सिस्टम क्या होता है उसको डिस्कस करेंगे, जितनी भी चीज़ें हो सकती हैं उसमें डिस्कस करेंगे। जैसे ER मॉडल क्या होता है उसको डिस्कस करेंगे, ER मॉडल तो इसका मेन टॉपिक है, ER मॉडल को डिस्कस करेंगे। बाकी आपका जैसे सुपर की का कंसेप्ट क्या है उसको देखेंगे, सुपर की, फॉरेन की, सारी चीज़ों को हम फर्स्ट यूनिट में देखेंगे। अभी भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं जिसको हम फर्स्ट यूनिट में देखेंगे, ठीक। अब देखिए जो हमारा दूसरा यूनिट होगा, दूसरा यूनिट बेसिकली वो आपका होगा नॉर्मलाइजेशन। नॉर्मलाइजेशन, नॉर्मलाइजेशन, नॉर्मलाइजेशन में बेसिकली हम देखेंगे कि क्या कि फंक्शनल डिपेंडेंसी क्या होता है, फंक्शनल डिपेंडेंसी, डिपेंडेंसी, फिर आपका लॉसलेस ज्वाइन, ज्वाइन क्या होता है, lossless join, lossless join, functional dependency join, one N F, two N F, three N F, जितनी भी चीज़ें हो सकती हैं सभी चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। BCNF और भी सारी चीज़ें हैं जो हम आगे चल के देखेंगे और सबको डिस्कस करेंगे। फिर अगर आगे हम बढ़ें तो हमारा जो थर्ड यूनिट होगा, थर्ड यूनिट, थर्ड यूनिट में हम क्वेरीज के बारे में डिस्कस करेंगे। क्यूरीज के बारे में, क्यूरीज में हम सबसे पहले देखेंगे कि आपका रिलेशनल अलजेब्रा का क्यूरी क्या होता है, रिलेशनल अलजेब्रा का query, relational algebra, relational algebra का क्यूरी देखेंगे। फिर एसक्यूएल देखेंगे, स्ट्रक्चरल क्यूरी लैंग्वेज। उसके बाद हम बेसिकली जो हमारा फोर्थ यूनिट होगा उसको हम देखेंगे। फोर्थ यूनिट में आपका आएगा file organisation, and indexing. ठीक, इतनी चीज़ें फाइल ऑर्गेनाइजेशन इंडेक्सिंग में जब ये चैप्टर आएगा तो इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि इसके अंदर क्या क्या पढ़ना है। फिर जो हमारा पांचवा यूनिट होगा transaction and concurrency concurrency protocols, जिसमें आप बेसिकली पढ़ते हैं time stamp protocol, two, two phase locking protocols, transactions क्या होता है, सीरियलाइबिलिटी क्या होती है, व्यूज सीरियलाइबिलिटी क्या होती है, सारी चीज़ों को हम बारी बारी से डिस्कस करेंगे। ठीक, हम देखिए डिस्कस कर लेते हैं। हमने जो हमारा पाँचवें यूनिट है, आप अगर देखें, अगर गेट के Syllabus से देखें तो गेट के Syllabus को फॉलो करता है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि आपके यूनिवर्सिटी एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगी, उसको आप स्किप कर सकते हैं। पढ़ेंगे तो हम पूरा पढ़ेंगे, पूरा पढ़ेंगे, लेकिन जितनी चीज़ें आपके यूनिवर्सिटी में हैं उसको आप फॉलो कीजिएगा और बाकी चीज़ों को आप स्किप कर सकते हैं। अगर आप गेट की प्रिपरेशन करते हैं तो आप देख लीजिए कि गेट के हिसाब से कौन-कौन से चैप्टर से कितने मार्क्स आते हैं। अगर इसकी बात करें तो यह एक से दो मार्क का वेटेज रखता है, मतलब यहाँ से एक से दो मार्क आते हैं। और इस चैप्टर से नॉर्मलाइजेशन से दो से चार नंबर लड़ सकते हैं और क्यूरी से आपके चार मार्क तो फिक्स होते हैं, चार मार्क से तो आने ही आने होते हैं, और फिर इससे आपका दो से चार मार्क लड़ सकता है। ऐसा नहीं है कि फिक्स कर दिया गया कितने मार्क लड़ेंगे, आगे पीछे एक दो नंबर आगे पीछे हो सकता है, और इससे आपका दो से चार मार्क हो सकता है। ठीक, देखिए बेसिकली जो ये फाइल ऑर्गेनाइजेशन और इंडेक्सिंग वाला पार्ट है, ये मोस्ट ऑफ the university में नहीं पढ़ाया जाता है, उसके Syllabus में नहीं आता है। बाकी ये तो शुरुआत है, इसे इसका ज़रूरत तो पड़ता है, हर जगह ज़रूरत पड़ता है। और नॉर्मलाइजेशन भी हर, हर जितना भी कोर्स बना होगा Syllabus, हर यूनिवर्सिटी का अपना अलग-अलग Syllabus होता है, डिसाइड किया जाता है कि किस यूनिवर्सिटी में क्या पढ़ाना है। तो कुछ कुछ यूनिवर्सिटी में Syllabus डिफर करते हैं, लेकिन ये जो कोर्स है आपका, ये आपका कोर्स बेसिकली गेट के पर्पज़ से डिज़ाइन किया गया, मतलब गेट का जो Syllabus है उसको डिज़ाइन किया गया, क्योंकि अगर उसके बेसिस पे हम चलेंगे तो किसी भी यूनिवर्सिटी में जो Syllabus पढ़ाया जाएगा वो गेट को फॉलो करना ही करना है। कुछ कम अधिक हो सकता है, लेकिन आप इसमें से अपने लेक्चर्स को फिल्टर करके उसको पढ़ सकते हैं। मोस्ट ऑफ चीज़ें आपको मिल जाएंगी, कहीं और जाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हम कोशिश करेंगे कि हर चैप्टर को ब्रीफली डिस्क्राइब करें और आपको आसानी से समझाने की कोशिश करें। ठीक, देखिए जो पहला चैप्टर है लगभग इसमें दस पंद्रह, दस पंद्रह वीडियोज़ लगेंगे, क्योंकि ये बेसिक है, सबसे ज़्यादा टाइम इसमें लगेगा, फिर उससे थोड़ा सा कम इसमें लगेगा। क्यूरी पार्ट में हम देख सकते हैं कि क्यूरी पार्ट थोड़ा लंबा जाता है, क्योंकि ये बेसिकली ये मैथमेटिक्स का पार्ट होता है। क्यूरी वाला पार्ट ये मैथमेटिक्स का पार्ट होता है, बाकी सब आसान होता है। और फाइल ऑर्गेनाइजेशन में आप थोड़ा थियोरेटिकल जाता है, इसमें भी न्यूमेरिकल्स आते हैं। ट्रांजैक्शन एंड कंकरेंसी प्रोटोकॉल थोड़ा सा आप जब इस, जब इसके लेक्चर्स चलेंगे तो आपको थोड़े से कॉन्शियस रहना पड़ेगा, तभी आप ट्रांजैक्शन एंड कंकरेंसी के पार्ट को आसानी से समझ सकते हैं। हालांकि हम ऐसे बताने की कोशिश करेंगे कि आप सारे टॉपिक्स को आसानी से समझें और इसके बेसिस पे जो क्वेश्चंस आएँ आप सॉल्व कर सकें।
हम किसी भी चीज़ को छोड़ने की कोशिश नहीं करेंगे, सब कुछ कवर करते हुए आगे बढ़ेंगे। आप परेशान, अगर किसी टॉपिक पे आप समझ नहीं पाते हैं कि कोई टॉपिक आपको समझ नहीं आता है, तो थोड़ा सा दो चार मिनट पाँच मिनट वेट करो कि आगे के जैसे टॉपिक्स होंगे आपको पीछे के टॉपिक समझ आने लगेंगे। तुरंत परेशान नहीं होना है कि मतलब हमें समझ नहीं आ रहा, समझ नहीं आ रहा है। कुछ चीज़ें DBMS में थोड़ा सा टफनेस रहती है, कुछ चीज़ों को समझने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, आप उसे थोड़ा सा वेट करें, थोड़ा सा वेट करने के बाद आप उसे समझ जाएंगे, ठीक। और अभी लग रहा होगा कि हम बकवास कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं है। आप जब पढ़ेंगे इन चीज़ों को तो थोड़ा सा आपको फील होगा कि किन्हीं किन्हीं चीज़ों कहीं कहीं आपको थोड़ा थोड़ा वेट करना पड़ेगा समझने के लिए, ठीक। आज के लिए बस इतना रखते हैं, फिर अगले वीडियो से अपना हम कोर्स शुरू करेंगे और आप आसानी से समझते हुए आगे बढ़ेंगे। Thank you. पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए।